नमो नमः। एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आज हम जिस विषय पर बात करेंगे वो है आचार्य मम्मट कृत काव्य प्रकाश का अष्टम उल्लास। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सब सर्वप्रथम जो प्रश्न बनता है वो है अष्टम उल्लास का क्या नाम है? तो अष्टम उल्लास का जो नाम है वो क्या है? गुण अलंकार भेद नियत गुण निर्णयात्मक। ये रसस्यांगिनो धर्मः शौर्याद्य इवात्मनः उत्कर्ष हेत्वस्ते स्युच्चल स्थित्यो गुणः। अर्थात क्या कहने का तात्पर्य है? तात्पर्य यह है कि जिस प्रकार शौर्याद्य शौर्याद्य अर्थात शूरता आदि आत्मनः आत्मा के धर्म, आत्मा के धर्म है, जिस प्रकार शूरता इत्यादि आत्मा के धर्म है, उसी प्रकार जो काव्य में प्रधानता, आत्मनः से यहाँ पे दूसरा अर्थ क्या लिखा है? आत्मन से मतलब है प्रधान रूप से जो स्थित है रस के धर्म, मतलब जो प्रधान रूप से स्थित रस के धर्म है, तथा चल स्थितियों अर्थात नियत स्थिति वाले हैं, ऐसे उत्कर्ष हेतुवा उत्कर्ष के हेतु धर्म गुण गुण कहलाते हैं। कहने का क्या तात्पर्य? कहने का तात्पर्य ये है कि जिस प्रकार जो शूरता इत्यादि आत्मा के धर्म होते हैं, उसी प्रकार जो काव्य में प्रधान रूप से स्थित होता है ना, प्रधान रूप से स्थित है और रस के धर्म है, वो कैसे नियत स्थिति वाले साथ ही साथ जो क्या करते हैं, रस के उत्कर्ष का हेतु है, मतलब रस का उत्कर्ष बढ़ा देते हैं, वो क्या कहलाते हैं? गुण कहलाते हैं। देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है, ये रसस्य इत्यादि कारिका में जो भी हमने कारिका पढ़ी है, इसमें क्या किया है, गुण का स्वरूप दिखाया है। स्वरूप दिखाते हुए क्या किया गया है, उसका अलंकार से वैधम्य अर्थात विभिन्नता दिखलाई जा रही है। यहाँ उत्कर्ष हेतुः गुणः इस इस पद से गुण का स्वरूप निर्देशित किया है, अर्थात क्या है गुण, जो उत्कर्ष का हेतु है वो गुण है। साथ ही साथ और भी बहुत कुछ कहा गया है, गुण रस के उत्कर्षदायक हैं और चित्त द्रुति आदि कार्य विशेष के उत्पादक हैं। यह विशेषण गुण स्वरूप को शब्दार्थ तथा दोष आदि से पृथक कर देते हैं, किंतु रस के उत्कर्ष हेतु अर्थात उपकारक, उपकारक मतलब जो उन्हें और सुंदर बनाते, उपकारक तो अलंकार भी हैं। अब देखिए यहाँ प्रश्न उठ रहा है, यदि हम कहें कि भाई जो गुण है वो क्या है, उत्कर्ष को बढ़ा देते हैं, तो ये कह रहे हैं कि अलंकार भी तो क्या है, अलंकार भी उत्कर्ष को बढ़ाते हैं। तो अलंकार से वैधम्य प्रदर्शन के लिए यहाँ पे दो विशेषण दिए गए हैं। कितने विशेषण दिए? दो विशेषण। किससे? अलंकार से विभिन्नता दिखाने के लिए उन्होंने दो विशेषण दिए। कौन कौन से? एक तो कहा है अंगिनः रसस्य धर्मः, दूसरा अचल स्थिति।
इस प्रकार से यह अलंकार भेदक लक्षण हो जाता है, अर्थात ये अलंकार पर सेट नहीं बैठता है, सिर्फ गुण के लिए सही बैठता है। ध्यान देते हैं आगे क्या कह रहे हैं। देखिए, भाव यह है कि शरीर में आत्मा के समान काव्य में प्रधान स्थित अर्थात अंगी रस है। जैसे हमारे शरीर में प्रधान क्या है, आत्मा है, शरीर थोड़ा ही है इम्पोर्टेंट। आत्मा जिस तरह होती है उसी प्रकार काव्य की जो आत्म, काव्य में जो अंगी है वो क्या है, रस है। जिस प्रकार शौर्य आदि जीवात्मा के धर्म है, एक आत्मा के पास जो धर्म है वो क्या है, शौर्य आदि है, अचेतन शरीर नहीं है। उसी प्रकार गुण भी रस के धर्म है, काव्य के शरीर रूपी शब्दार्थ के धर्म नहीं है। अतएव शब्द अर्थ युगल अर्थात शब्द और अर्थ के साथ युगल के धर्म रूप अलंकारों से गुण अवश्य ही भिन्न है और रस के धर्म है, यह गुण का भेदक लक्षण हो जाता है। आगे ध्यान देते हैं, अचल स्थिति से क्या मतलब है? यह दूसरा विशेषण है जिसका अभिप्राय क्या है कि रस के साथ उन गुणों की स्थिति अचल अर्थात निश्चित और अव्यभिचारी रूप से है। मतलब जहां पर रस होगा वहां पर क्या गुण अवश्य होंगे। ठीक है, इस नियत स्थिति के दो तात्पर्य होते हैं। अब नियत स्थिति से क्या मतलब है? एक तो यह है कि गुण के गुण जो है रस के बिना नहीं पाए जाते। मतलब एक तात्पर्य क्या निकल रहा है नियत स्थिति से कि जहां गुण होगा मतलब गुण रस के बिना नहीं पाए जाते, और दूसरा क्या कि रस के साथ स्थित होकर वे रस का उपकार अवश्य होता है, उपकारक अवश्य होते हैं। तो यहाँ पे क्या क्या दो निकले हैं। इस प्रकार अचल स्थिति विशेषण के द्वारा गुण के दो अलंकार भेदक लक्षण हो जाते हैं। अर्थात गुण जो है वो अलंकार से कैसे भिन्न हो गए, क्यों? क्योंकि वो एक तो क्या है, अचल स्थिति है, और अचल स्थिति में भी दो अर्थ निकले, क्या कि जहां पर गुण है वहां रस के बिना नहीं होंगे, रस जहां पर होगा गुण वहां अवश्य होंगे। दूसरा इस तरह भी देख सकते हैं आप क्या, जो नियम से रस के साथ ही रहते हैं अथवा जो विद्यमान होते हुए रस का अवश्य ही उपकार करते हैं। कहने का क्या तात्पर्य कि जहाँ पर रस है वहाँ पर गुण अवश्य होंगे, और जब वो होंगे तो वो ऐसा नहीं है कि बस है यहाँ पर। जैसे कि कई बार होता है कि हमारा काव्य में रस है और अलंकार भी है, लेकिन ज़रूरी नहीं है हर जगह अलंकार हो, और ना ही ज़रूरी है कि अलंकार होते हुए वह क्या है उसके उत्कर्ष को बढ़ा ही बढ़ाए ऊपर ही। परंतु क्या कह रहे हैं वो गुण क्यों अलग है? गुण इसलिए अलग क्योंकि जहाँ पर रस होगा वहाँ पर गुण अवश्य होंगे, और होते हुए वो क्या करेंगे, उसका उपकार करेंगे, अर्थात उसको उत्कर्ष को बढ़ाएंगे। ये कहने का तात्पर्य है यहाँ पर।
तो इस प्रकार क्या हुआ यहाँ पे? कारिका में दो विशेषण के द्वारा, जो ये कारिका है इसमें दो विशेषण के द्वारा अलंकार भेदक लक्षण त्रय का निर्देश किया गया है। और वो लक्षण त्रय क्या हो गया इस प्रकार? देखिए, पहला ये कि रस धर्म होना, क्या होना? रस धर्म होना। दूसरा, नियम से रस के साथ ही रहना, रस के बिना नहीं, जहाँ पर रस है वहाँ पर गुण रहते हैं। और विद्यमान होकर रस का अवश्य उपकार करना। ऐसा नहीं है कि आप रस के साथ विद्यमान तो हैं गुण हमारे, लेकिन वो उपकार नहीं कर रहे हैं, बल्कि क्या कह रहे हैं कि जहाँ पर रस है वहाँ पर पहले क्या होंगे? गुण होंगे, और गुण जब वो होंगे तो वो उपकार अवश्य करेंगे। ये था इस कारिका का अर्थ। अब आगे चलते हैं। अब प्रश्न उठता है कि माधुर्य आदि गुण रस के धर्म कैसे हैं? इस आकांक्षा में ही अचल स्थिति यह विशेषण दिया गया है, जिसका अर्थ क्या है? नियत रूप से रस के साथ रहने वाला। जो किसी के साथ नियत या फिर नियमित रूप से रहता है वह उसका धर्म होता है। जैसे धूम अग्नि के साथ ही नियत रूप से रहता है, अतः वह अग्नि का धर्म है। धूम से मतलब धुआं, धुआं जहां पर अग्नि है वहां पे धुआं तो होगा ही, तो धुआं क्या है? अग्नि का धर्म है। इसी प्रकार गुण भी रस के ही धर्म है, क्योंकि रस के होने पर ही गुण होते हैं, और यदि वे होते हैं तो रस का अवश्य उपकार करते हैं। अतः अन्वय व्यतिरेक से यह सिद्ध होता है कि गुण रस के ही धर्म है। इस प्रकार यह सूत्रार्थ है। सूत्र का जो भी हमने सूत्र पढ़ा उसका क्या अर्थ हुआ? ऐसे रसोत्कर्ष धर्म गुण कहलाते हैं जो आत्मा के शूरता इत्यादि धर्मों के समान नियत स्थिति वाले होकर रस के धर्म है। अब दूसरा जो सूत्र है वो क्या है? दूसरा सूत्र है हमारा उपकुर्वन्ति तम संतम ये अंगद्वारेण जातुचित हारादिव अलंकारस्ते अनुप्रयासोपमाद्य। अब भेद जैसे अभी दिखाया था, अब अलंकारों को क्या, अलंकार क्या होते हैं वो दिखाया जा रहा है। मतलब अलंकार क्या कहलाते हैं, देखिए। जो धर्म अंग अर्थात अंगभूत शब्द और अर्थ के द्वारा विद्यमान होने वाले उस रस का हार इत्यादि के समान कभी नियम से नहीं उपकार करते हैं, वे अनुप्रास तथा उपमादि अलंकार कहलाते हैं। ऊपर ध्यान देते हैं दोबारा से, क्या कह रहे हैं यहाँ पर देखिए, अनुप्रयास उपमाद्य मतलब अनुप्रयास उपमादि कहलाते हैं। कौन से अलंकार? जो हार आदि, हार आदि के समान क्या करते हैं, कभी कभी नियम से नहीं, कभी कभी उपकार कर देते हैं, अर्थात सुंदरता बढ़ा देते हैं, वो अनुप्रास और उपमा आदि कहलाते हैं। कहने का तात्पर्य है कि जो धर्म है, जो धर्म है वो अंग और अंगभूत शब्द और अर्थ के द्वारा उसमें उत्कर्ष उत्पन्न कर विद्यमान होने वाले, यदि वो हो, अगर अलंकार है तो, ये नहीं कि हमेशा अलंकार होंगे, यदि अलंकार हो तो उस अंगी रस का जो रस है ये अंग द्वारेण, मतलब उस अंग, मतलब उस ये अंगी अंग, अंग का रस का जो है वो हार आदि, हार आदि के समान कभी कभी कहीं नियम से नहीं, कभी कभी क्या कर देते हैं, उपकार करते हैं, वो अलंकार कहलाते हैं। कौन से अलंकार? उपमा, अनुप्रास, उपमा आदि अलंकार कहलाते हैं। यहाँ पे अलंकारों का स्वरूप गुणों से भिन्न दिखाया गया है कि गुण क्या होते हैं, वो अलग थे, वो हमेशा रहते हैं और जब रहते हैं तो उपकार भी करते हैं, परंतु ये क्या है, सर्वदा नहीं रहते और रहेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि वो उपकार करेंगे ही, या फिर हो सकता है ना भी करें। ये क्या है, ये अलंकार है। आगे देखते हैं, जिसकी अलंकारों का स्वरूप गुणों से नितांत भिन्न है। वे भी रस के उपकारक रसोत्कर्ष तो हैं, किंतु रसोत्कर्ष तो है, किंतु रस के साक्षात उपकारक नहीं, परंपरा उपकारक हैं। फिर क्या कह रहे हैं आगे देखिए, तो रस के अंग अर्थात रस व्यंजना के उपकरण रूप जो शब्द और अर्थ है अलंकार, उसमें उत्कर्ष का स्थापना करते हैं और शब्द तथा अर्थ की शोभा बढ़ाते हैं। काव्य की आत्मा रस के भी उत्कर्ष हो जाते हैं, रस के भी उत्कर्ष हो जाते हैं। ठीक इसी प्रकार जैसे हार आदि आभूषण कंठ आदि की शोभा बढ़ाते हुए कामिनी सौंदर्य के वर्धक होते हैं। अब एक हार पहन लिया एक किसने, स्त्री ने, तो क्या है उसके कंठ की वो हार शोभा बढ़ा देगा। उसी प्रकार एक काव्य में यदि अलंकार है तो वो अलंकार उसी प्रकार शोभा बढ़ाते हैं जिस प्रकार एक हार एक कामिनी के सौंदर्य की वर्धक होते हैं। अतः ये रस के धर्म नहीं है, क्या है, रस धर्म रूप गुण से पृथक है। रस धर्म रूप कौन है, गुण है। तो ये क्या है, अलंकार भिन्न है। यहाँ पे अलंकारों को भिन्न दिखाया गया। ये अलंकार नियम पूर्वक रस के उपकारक नहीं होते। यह दिखाने के लिए कारिका में दो पक्षों का प्रयोग किया गया है। कौन कौन से, संतम तथा जातुचित। यत्र तु नास्ति आदि वृत्ति ग्रंथ इसका ही व्याख्या है।
आगे ध्यान देते आगे क्या कह रहे हैं? आगे कहा गया है कि भाव यह है कि अलंकार वही रसोत्कर्ष होते ही हैं जहाँ रस विद्यमान होते हैं, अन्यथा निरस या फिर जो चित्र काव्य है अब उसमें तो रस नहीं होते हैं, तो ये इसी प्रकार उक्ति चमत्कार मात्र दिखा कर रह जाते हैं। जिस प्रकार एक कुरूपा के अंगों में यदि हार आदि आभूषण डाल दिए जाएं तो वो केवल दृष्टि चमत्कार के ही उत्पादक होते हैं। ये नहीं कि वो बहुत सुंदर बना दिए, बस दृष्टियों को अच्छे लगेंगे, हमारी आंखों को अच्छा लगेगा, अन्यथा और कुछ नहीं होगा। अतः ये नियम पूर्वक रस के साथ भी नहीं रहते। दूसरी बात यह है कि कहीं कहीं रस विद्यमान होते हैं फिर भी अलंकार उसका उपकार नहीं करते, जबकि जो गुण है वो अवश्य उपकार करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, दूसरी बात यह भी है क्या कहीं कहीं रस विद्यमान होते हैं फिर भी अलंकार उसका उपकार नहीं करते। जैसे ग्रामीण अलंकार, जिसकी ग्रामीण अलंकार से मतलब है यहाँ पे जो पुराने समय के ग्रामीण लोगों के अलंकार होते हैं ना, मतलब गहने अलंकार, किसी सुकुमार नायिका, अब बहुत सुंदर सी नायिका है, उसे आप ओल्ड फैशनेबल आप अलंकार पहना दीजिए, मतलब आभूषण पहना दीजिए तो वो सुंदर लगेंगे नहीं लगेंगे, उसमें वृद्धि नहीं करेंगे। जैसे ग्रामीण अलंकार किसी सुकुमार नायिका के सौंदर्य की वृद्धि नहीं करते हैं, अतः अलंकार विद्यमान रस के अवश्य ही उपकारक नहीं होते। ये अनियत स्थिति वाले हैं, मतलब चल स्थिति हैं। ओ तथा गुण क्या थे, गुण से भिन्न है। गुण तो क्या है, अचल स्थिति वाले हैं। उनके कहने का क्या मतलब है कि गुण तो वहाँ जहाँ जहाँ रस है वहाँ वहाँ गुण होंगे, और जब वो होंगे तो क्या उनका उपकार अवश्य करेंगे। इस तरह उन्होंने यहाँ पे अलंकार का भेद, अलंकार के बारे में बता करके क्या कर दिया, आचार्य मम्मट ने गुण और अलंकार दोनों में भेद प्रस्तुत किया है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। आगे आता है हमारा भट्टोद्भट के मत का निराकरण। अब वो यहाँ पे क्या कर रहे हैं, निराकरण करेंगे किसका, भट्टोद्भट के मत का। हम्म, यहाँ देखते क्या है, एष एव च गुण अलंकार प्रविभागः। कहने का क्या तात्पर्य है, और यही गुण और अलंकार का क्या है, भेद है। विभाग अर्थात भेद है, दोनों में क्या है, अलग अलग भेद है। क्या कह रहे हैं, यहाँ ध्यान देते हैं। और यही क्या कि भाई जो उपयुक्त रस धर्म तथा अचल स्थिति रूप आदि जो उन्होंने बातें कही हैं, गुण तथा अलंकार का भेद है। इस प्रकार गुण और अलंकार का उपयुक्त भेद होने पर भामह वृत्ति में भट्टोद्भट का यह कथन की, क्या कथन, अब ये कथन किसका है, भट्टोद्भट का। क्या है उनका कथन, उनका कथन है शौर्य आदि गुण व्यक्ति में समवाय संबंध से रहते हैं तथा हार आदि आभूषण संयोग संबंध से रहते हैं, इसीलिए लौकिक गुण तथा अलंकार का समवाय तथा संयोग संबंध के द्वारा भेद हो सकता है, किंतु ओज प्रभृति गुण तथा अलंकार, उपमा आदि अलंकार दोनों की ही काव्य में समवाय संबंध से स्थिति है। वो क्या कह रहे हैं कि देखिए ऊपर उन्होंने क्या कहा है, भट्टोद्भट्ट का क्या मत था, जो मत था उनका, उसके अनुसार वो क्या कह रहे हैं कि यदि आप समवाय संबंध से स्थिति होती है ऐसा मान करके दोनों में भेद कर रहे हैं तो क्या है, भेड़ चाल से ही माना जाता है, ये कहना अनुचित है। इसमें देखिए, इसमें क्या कहना चाह रहे हैं वो, क्या कहते हैं, ऊपर कहा जा चुका है भामह आदि अलंकारियों के विवेचन में गुण और अलंकार का भेद स्पष्ट नहीं था, उस समय नहीं था, किंतु उस समय गुण तथा अलंकार का विवेचन करने का प्रयास किया जा रहा था। कुछ शौर्य आदि गुण तथा हार आदि अलंकारों के समान वृत्ति नियामक समवाय और संयुक्त संबंध के द्वारा ही काव्य गुण तथा अलंकारों का भेद बतलाया था। भामह के काव्य अलंकार की वृत्ति भामह विवरण में भट्टोद्भट्ट ने उनके मत का विरोध करते हुए यह कहा कि गुण और अलंकार दोनों ही काव्य में समवाय संबंध से थे। क्या कहा भट्टोद्भट्ट ने कि जो काव्य में अलंकार और गुण है वो दोनों समवाय संबंध से रहते हैं, अतः इसमें कोई वास्तविक भेद है ही नहीं। गत अनुगति मात्र भेड़ चाल से ही लोगों ने इनमें भेद बतलाना आरंभ कर दिया है। अतः गड़लिका प्रवाह का अर्थ है यहाँ पे भेड़ चाल, ये हमें पता ही है भेड़ चाल है इसका अर्थ। क्या कह रहे हैं कि जो हमारे भट्टोद्भट्ट हैं उन्होंने क्या मत दिया, यदि आप मान रहे हैं जो अम, रस है और जो रस नहीं सॉरी गुण है और जो अलंकार है उनमें दोनों में भेद है, तो क्या है, ये तो भेड़ चाल है, क्योंकि उन दोनों में क्या भेद नहीं है। ऐसा किसने कहा है, ध्यान रखिए ऐसा भट्टोद्भट्ट कह रहे हैं ऐसा, परंतु जो आचार्य मम्मट हैं उन्होंने इस मत का खंडन कर किया है, क्योंकि उपयुक्त रीति से तो गुण तथा अलंकार का भेद स्पष्ट ही है। उपयुक्त रीति से क्या मतलब है, जो अभी उन्होंने विवेचन किया कि गुण क्या है, गुण नियत रूप से रहते हैं, साथ ही साथ जब रहते हैं तो उपकार भी करते हैं, जबकि जो अलंकार है वो ज़रूरी नहीं है हमेशा रहे, और ऐसा भी नहीं है कि जब अलंकार रहते हैं तब उसका उपहार उपकार ही करें। इस प्रकार ये यहाँ पे उपयुक्त रीति से मतलब वो दोनों सूत्र थे जो हमने पूर्व में अभी अभी पढ़े हैं। उस रीति से तो गुण तथा अलंकारों का भेद स्पष्ट ही है, अवश्य ही स्पष्ट है, आपको भी हो गया है, हमें भी है। ध्वनिवादियों ने रसनिष्ठ ब्रह्मों को गुण तथा शब्द अर्थनिष्ठ धर्मों को अलंकार मात्र कर दोनों का भेद किया है। इस प्रकार वृत्ति नियामक संबंध के भेद से तो गुण और अलंकार का भेद नहीं, जो वृत्ति नियामक संबंध है उससे भले ही भेद ना हो, किंतु काव्य प्रकाश निष्ठ प्रकार से तो भेद है ही। उनके कहने का क्या मतलब है, भले ही हम मान लेते हैं जो उन्होंने किया, किसने किया, अभी हमने पढ़ा था ना यहाँ पे किनकी वृत्ति थी, जिनकी वृत्ति में उन्होंने भामह विवरण में उन्होंने किया था ना, यहाँ पे भामह विवरण में उन्होंने विरोध किया था उनका कि भले ही हम मान लेते हैं उनकी वृत्ति नियामक संबंध से भेद ना हो अलंकार और गुण में, परंतु जो अब हमने काव्य प्रकाश में जो भेद प्रस्तुत किया है उससे तो गुण और अलंकार दोनों में क्या है, भेद है। आगे ध्यान देते हैं, आगे क्या है, आगे आता है हमारा वामन के मत का निराकरण। अब यहाँ पे वामन के मत जो है, वामन आचार्य हैं, उनके मत का निराकरण करते हैं। देखिए, सूत्र आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, सूत्र इससे संबंधित आते नहीं हैं, परंतु हाँ ये प्रश्न आ जाता है कि आप जो मत का खंडन किया है आचार्य मम्मट ने, उन सभी के मतों का वर्णन कीजिए आप, तो क्या है आपको पूछा जा सकता है, या फिर वामन के मत का निराकरण किस प्रकार किया है बताइए, तो आपको ये लिखना होगा। इसलिए हम इसकी संस्कृत पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, सीधा हिंदी अनुवाद पर आ जाते हैं। क्या कह रहे हैं वामन के मत का निराकरण करते हुए, जो वामन ने कहा। अब वामन ने क्या कहा है पहले वो देखते हैं। काव्य शोभा के उत्पादक शब्द और अर्थ के धर्म गुण होते हैं। क्या कह रहे हैं, जो काव्य की जो शोभा बढ़ाते हैं वो शब्द और अर्थ के धर्म गुण होते हैं, किंतु उस शोभा की वृद्धि करने वाले धर्म अलंकार कहलाते हैं। देखिए अब इन्होंने क्या कहा कि जो काव्य की जो शोभा बढ़ाते हैं वो क्या है, गुण है, परंतु उस गुण की भी जो शोभा बढ़ाते हैं वो क्या है, वो अलंकार है। ये तो और भी महान बात कह रहे हैं। ये दोनों का भेद है, इस प्रकार वे दोनों भेद है। मतलब उन्होंने भेद तो प्रस्तुत किया, परंतु क्या मान लिया उन्होंने कि अलंकार ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे भेद तो किया है ना उन्होंने, क्या कहा उन्होंने, उन्होंने कहा कि जो काव्य शोभा के उत्पादक धर्म है वो तो गुण होते हैं, किंतु उस शोभा की वृद्धि करने वाले क्या है, अलंकार कहलाते हैं। धर्म भले ही गुण हो, वो कह रहे हैं कि धर्म भले ही गुण है, परंतु उसका जो उत्कर्ष बढ़ा रहे हैं वो कौन है, अलंकार है। इस तरह वामन ने दोनों का भेद किया था, वह भी ठीक नहीं, क्योंकि प्रश्न हो सकता है कि समस्त गुणों के होने से यह काव्य है, इस प्रकार का व्यवहार होगा, या कुछ एक गुण के होने से ही। यदि समस्त गुणों के होने से ही काव्य व्यवहार मानेंगे तो गौणी तथा पांचाली रीति जिनमें समस्त गुण नहीं रहते हैं, दोनों में, इन दोनों रीतियों में क्या है, समस्त गुण तो नहीं होते हैं, काव्य की आत्मा कैसे होगी? और यदि कुछ एक गुण के होने से ही काव्य व्यवहार मानेंगे तो आत्रपत्र इस पर्वत पर प्रचंड अग्नि जल रही है और उठता हुआ घना धूम शोभायमान है इत्यादि में भी ओज प्रभृति गुण है, अतएव यहाँ भी काव्य व्यवहार होने लगेगा, राइट। इसमें भी क्या होने लगा, काव्य माना जाएगा। वाओ, कितनी सुंदर वर्णन कर रहे हैं। साथ ही यह उत्तम वर्णा सुंदरी तो इसी मनुष्य शरीर से स्वर्ग प्राप्ति के समान है। इसका अधर रस अमृत को भी तिरस्कृत करता है। इत्यादि में विशेषोक्ति तथा व्यतिरेक नामक दो अलंकार गुणों की अपेक्षा किए बिना ही काव्य व्यवहार के प्रवर्तक हैं। अतः वामन का अलंकार लक्षण भी दूषित है। क्या कह रहे हैं वो? नीचे ध्यान देते हैं, नीचे सरल हिंदी अनुवाद है, उस पर देखते हैं। देखिए क्या है, सर्वप्रथम रीतिवादी आचार्य वामन ने गुण तथा अलंकारों का भेद विवेचन किया। सबसे पहले किसने किया? वामन ने किया है, आचार्य वामन ने। वामन के अनुसार क्या बात कही गई है? गुण तथा अलंकार का भेद यह है कि काव्य के शोभाजनक धर्मों को गुण कहते हैं तथा उस शोभा के वृद्धि कारक हेतुओं को अलंकार कहते हैं। मत हम्म देखते हैं। देखिए, पहले तो कहा गया कि जो काव्य काव्य की शोभा बढ़ाएँगे वो क्या होंगे? देखिए यहाँ पे काव्य के शोभाजनक जो धर्म होंगे वो गुण होंगे, और उसमें जो वृद्धि कर देंगे वो क्या कह रहे हैं? वो अलंकार कहते हैं। आचार्य मम्मट इसका खंडन करते हुए क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि काव्य के शोभाजनक गुण होते हैं। इसके दो अभिप्राय हो सकते हैं। भाई आप कह रहे हैं कि काव्य के शोभाजनक गुण होते हैं। अब इस बात के तो दो अभिप्राय हो सकते हैं। एक तो यह है कि समस्त गुणों के होने से ही कोई रचना काव्य पद की अधिकारिणी होती है, और दूसरा क्या होगा? दूसरा यह है कि कतिपय थोड़े से भी गुण के साथ होने से भी किसी रचना को काव्य कहा जा सकता है। यदि हम प्रथम विकल्प को स्वीकार करें तो गौणी तथा पांचाली रीति को आप काव्य की आत्मा कैसे मानोगे? भाव यह है। यहाँ पे इनके कहने का क्या मतलब है? वो कह रहे हैं कि भाई ठीक है, हम मान लेते हैं आप कह रहे हैं जो काव्य के जो शोभा बढ़ाते हैं वो क्या है, जो काव्य में शोभा के धर्म है वो है गुण, और जो उसमें अधिक उत्पादक है, मतलब जो उसकी वृद्धि कर दे वो अलंकार है। यदि हम यह मान लें तो यहाँ तो दो प्रश्न उठ जाते हैं ना, क्या कि एक तो यह है कि समस्त गुण के होने पर ही कोई रचना काव्य पद, मतलब कहते हैं ना जो अच्छी रचना होती है उसे कहते हैं ये काव्य है, अच्छा काव्य, तब उसकी अधिकारिणी होगी। और दूसरा यह है कि थोड़े से गुण के होने पर भी किसी रचना को आप काव्य कह सकते हैं, यही कहना चाह रहे हैं ना। और यदि ऐसा है तो क्या रीति को आप काव्य की आत्मा कैसे मानोगे? जिसमें गौणी और पांचाली रीति होती है उसे आप काव्य की आत्मा कैसे मानोगे? भाव यह है कि वामन के मत अनुसार रीति ही काव्य की आत्मा है। रीतिरात्मा काव्य से वामन के अनुसार है। गुण विशिष्ट पद रचना का नाम ही रीति है। यह तीन प्रकार की है, वैदर्भी, गौणी और पांचाली। वैदर्भी रीति समस्त गुण विशिष्ट होती है, इसीलिए प्रथम विकल्प के अनुसार वह तो काव्य की आत्मा हो सकती है। चलिए हमने मान लिया, अब जो कौन सी रीति है, वैदर्भी है, वो तो हो भी सकती है काव्य की आत्मा, किंतु जो गौणी तथा पांचाली समस्त गुण विशिष्ट नहीं होती हैं, ये दोनों रीतियां कौन सी है जिनमें सभी गुण नहीं होते हैं, अतः उनको काव्य की आत्मा कैसे माना जा सकेगा। यदि द्वितीय विकल्प को स्वीकार करें तो जिस काव्य रचना में कोई एक भी गुण होगा तो वह भी काव्य कहलाने लगेगी। इस प्रकार अद्रौ इत्यादि वाक्य भी क्या हो जाएगा, काव्य हो जाएगा। एक छोटा सा वाक्य भी क्या हो जाएगा, काव्य माना जाएगा, क्योंकि इसमें भी वामनोक्त ओज इत्यादि गुण विद्यमान है। मम्मट के मतानुसार तो काव्य के लिए अलंकार की भी अपेक्षा है, अतः अलंकारों के अभाव में ही इसे काव्य नहीं कहा जा सकता। उम्मीद करते हैं आपको सभी कुछ समझ में आया होगा। अब हम अब हम आगे चल कर के संक्षेप में बात करें यदि, तो जैसे कि होता है कि हमें बुक लैंग्वेज कई बार समझ में नहीं आती है, वैसे तो सब कुछ समझ में आ ही गया होगा, फिर भी यदि आप चाहें तो हम आपको फिर से एक बार छोटे छोटे संक्षेप में बता देते हैं। चलिए, क्या है, सबसे पहले हमने क्या देखा कि गुण किसे कहते हैं, ये बताया गया। क्या गुण और अलंकार में भेद किस प्रकार है ये बताया। क्या कह करके जिस प्रकार शूरता इत्यादि आत्मा के धर्म है, उसी प्रकार जो काव्य में प्रधान रूप से स्थित है, प्रधानतया स्थित रस के धर्म है तथा रस के साथ नियत स्थिति वाले हैं, ऐसे रथोत्कर्ष के हेतु धर्म गुण कहलाते हैं। आगे देखें तो क्या कहा इन्होंने, गुण का स्वरूप निरूपण करते हुए उन्होंने क्या किया, अलंकार से वैधम्य दिखलाया गया है। यहाँ पर किन चीजों से, दो आ, दो चीजों से, कौन कौन सी चीजों को रखा गया है यहाँ पर। पहला, अलंकार से वैधम्य प्रदर्शित करने के लिए दो विशेषण लिए, कौन से, एक तो अंगिनः रसस्य धर्मः, दूसरा अचल स्थित्य। इस प्रकार यह अलंकार से भेदक लक्षण हो जाता है। हुँ? देखिए, वे रथोत्कर्ष गुण हैं जो रस के धर्म है, यह गुण का भेदक लक्षण हो जाता है। ठीक है, अचल स्थिति से क्या मतलब है, अचल स्थिति यह दूसरा विशेषण है, क्या, जिसका अभिप्राय यह है कि रस के साथ उन गुणों की स्थिति अचल अर्थात निश्चित रूप से है। इस नियत स्थिति के दो तात्पर्य हैं, अभी हमने पीछे भी यही बात की थी, आपको याद होगी। क्या, एक तो यह है कि गुण रस के बिना नहीं पाए जाते, और दूसरा क्या कि रस के साथ स्थित होकर वे रस के उपकारक अवश्य होते हैं। इस प्रकार अचल स्थित्य अचल स्थित्य विशेषण के द्वारा गुण के दो अलंकार भेदक लक्षण प्रकट हो जाते हैं। ऐसे रस के उपकारक गुण कहलाते हैं, जो नियम से रस के साथ ही रहते हैं अथवा जो विद्यमान होते हुए रस का अवश्य ही उपकार करते हैं। अलंकार ना तो नियम से रस के साथ रहते हैं, पहले ही बता चुके हैं, और ना ही जहाँ पर वो यदि हो भी तो वो क्या उपकार ज़रूरी नहीं है, वो करेंगे ही। ना नियम से रसोपकारक ही है, अतः अलंकारों से पृथक गुण का स्वरूप स्पष्ट हो जाता है। इस प्रकार आचार्य मम्मट ने अलंकारों से पृथक गुण का क्या किया है, स्वरूप स्पष्ट किया है। फिर आता है हमारा, अब उन्होंने अलंकार का स्वरूप क्या दिखाया, कारिका को बिल्कुल ध्यान से ध्यान दीजिएगा। उपकुर्वन्ति तम संतम, ये अंग द्वारेण जातुचित हारादिव अलग, हारादिव से क्या मतलब था, हारादि के समान। अलंकारस्ते अनुप्रास उपमाद्य, अनुप्रयास अनुप्रयास उपमा आदि अलंकार कहलाते हैं। यही था, क्या था, जो धर्म या फिर अंग, अंगभूत शब्द और अर्थ के द्वारा विद्यमान होने वाले उस रस का हार इत्यादि के समान कभी नियम से नहीं, बस कभी उपकार करते हैं, वे अनुप्रास तथा उपमा आदि अलंकार कहलाते हैं। ये क्या है, अलंकार क्या कहलाते हैं, इस बारे में बताया गया है। अलंकारों का जो स्वरूप है गुणों से नितांत भिन्न है, जैसा कि हम पहले बात कर ही चुके हैं। वे भी रस के उपकारक अर्थात रसोत्कर्षक तो हैं, किंतु रस के साक्षात उपकारक नहीं है, बल्कि क्या है, परंपरा या उपकारक हैं। रस के अंग शब्द तथा अर्थ हैं। अलंकार उनमें उत्कर्ष की स्थापना करते हैं और शब्द तथा अर्थ की शोभा बढ़ाते हुए काव्य की आत्मा रस के भी उत्कर्ष हो जाते हैं। ठीक उसी प्रकार किस प्रकार हो जाते हैं, अब उदाहरण दे, उसी प्रकार जिस प्रकार हार आदि आभूषण कंठ आदि की शोभा बढ़ाते हुए कामिनी सौंदर्य के वर्धक होते हैं। अतः ये रस के धर्म नहीं है तथा रस धर्म रूप गुणों से पृथक है। ठीक है, देखिए आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि हमारी राइटिंग में जो लिखा होता है, कहते हैं ना हैंड राइटिंग जल्दी समझ में आती है और उससे प्रश्न भी क्लियर हो जाते हैं। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हम्म, देखिए।
वीडियो को आप पॉज करके ले सकते हैं स्क्रीनशॉट चाहें तो। और स्क्रीनशॉट लेने का मतलब ये नहीं है आप सिर्फ उससे पढ़ेंगे, आप अपनी राइटिंग में ज़रूर लिखिए, क्योंकि लिखने से क्या होता है, हमें याद रहता है लंबे समय तक। यहाँ पर क्या वर्णन किया गया है, आपको बताया था धूम अग्नि के साथ नियत रूप से रहता है, ये तो हम पहले ही बता चुके हैं आपको। इसके लिए आप सिर्फ इतना भी स्क्रीनशॉट लेंगे तो चल जाएगा, क्यों? क्योंकि इसका अर्थ इसी में आ रहा है पूरा। और ये क्या है, भावार्थ अलग से एक्स्ट्रा बताया गया है ताकि कॉन्सेप्ट क्या रहे, क्लियर रहे, क्योंकि ये श्लोक आपको दे दिया जाएगा और आपको कह दिया जाएगा कि इसे डीपली एक्सप्लेन कीजिए, तो आपको इतना ही बड़ा लिखना होगा। हो गया। अब देखते हैं जो भट्टोद्भट्ट का मत का निरूपण किया है वो क्या है, वो तो हम पहली बात कर चुके हैं। यहाँ क्या है, शॉर्टकट में लिखा गया है, बहुत छोटे-छोटे शब्दों में लिखा गया है ताकि आपको क्या हो जाए, क्लियर हो जाए। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। वामन के मत का निरूपण सबसे पहले जो हमने किया था वो क्या किया था, भट्टोद्भट्ट के मत का निरूपण किया था। उसके बाद हमने किनका किया है, वामन के मत का निराकरण किया है। किस तरह किया गया है, एंड में क्या हुआ, एंड में यहाँ पर क्या आ गया था कि भाई यदि हम छोटे से छोटे शब्द को भी काव्य मान लेंगे तो उसमें तो क्या हो जाएगी, दिक्कत हो जाएगी। इस प्रकार तो आद्रौ मात्र एक शब्द इत्यादि काव्य वाक्य भी काव्य हो जाएगा, क्योंकि इसमें भी वामनोक्त ओज इत्यादि गुण विद्यमान है। मम्मट के मतानुसार तो काव्य के लिए अलंकार की भी अपेक्षा है, अतः अलंकारों के अभाव में ही इसे काव्य नहीं कहा जा सकता। अतः अन्वय व्यतिरिक व्याभिचार होने से वामनकृत गुण लक्षण ठीक नहीं है। ये कहते हुए क्या हो गया है, इनके मत का भी निराकरण कर दिया है, वामन के मत का भी। उम्मीद करते हैं आपको पूरी वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी। और अब जो आपका प्रश्न है वो ये है कि जो गुण है और जो अलंकार है उनमें से कौन से काव्य में आत्मा के समान, जिस तरह शौर्य आदि आत्मा के धर्म है, उस तरह काव्य में जो प्रधान रूप से स्थित है वो क्या है, ये प्रश्न है, आपको इसका जवाब देना होगा। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।